Madhya Pradesh में एक बार फिर shopping app, shopping platform Amazon विवादों में घिर गया है। पहले भी आ, इस पर विवाद हो चुका है और एक बार फिर से गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने AMAZON कंपनी को चेतावनी दी है। इसका कारण है तिरंगे वाली टी शर्ट और जूते, जिसका सड़क से लेकर सोशल मीडिया तक विरोध किया जा रहा है। इसी कड़ी में गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा ने एक बड़ा एक्शन लिया और कंपनी पर FIR के निर्देश दे दिए हैं। मीडिया से चर्चा करते हुए Madhya Pradesh के गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा ने यह कहा कि AMAZON के खिलाफ FIR की जाएगी, इसके लिए डीजीपी को निर्देश दिए गए हैं। साथ ही कहा कि देश और राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का अपमान नहीं सहेंगे। ये पहला मौका नहीं है जब AMAZON पर इस तरह की कोई कार्रवाई के निर्देश दिए गए हों या FIR की बात कही गई हो या AMAZON विवादों में रहा हो। इसके पहले भी ई कॉमर्स कंपनी विवादों में रह चुकी है। नशीली वस्तुएं और घातक चीज़ों को लेकर कार्रवाई भी की जा चुकी है। तमाम चीज़ें पहले भी सामने आ चुकी हैं। अब एक बार फिर से 26 जनवरी के पहले तिरंगे को लेकर, टी शर्ट और जूतों को लेकर इस तरह का मामला सामने आया है। गणतंत्र दिवस के मौके पर ऑनलाइन शॉपिंग प्लेटफॉर्म AMAZON ने कई प्रोडक्ट जैसे चॉकलेट रैपर, चाबी की चाबी की ring, face mask, ceramic mug, T shirt, जूतों और कपड़ों पर सेल शुरू की थी, जिस पर राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा छपा हुआ है, जिसका भारतीयों ने विरोध करना शुरू कर दिया है और Twitter पर hashtag Amazon insult national flag trend कर रहा है और इसे सोशल साइट से हटाने की मांग भी की जा रही है। इस ट्रेंड के काफ़ी तेज़ी से बढ़ने के बाद Madhya Pradesh के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने इस पर एक्शन लिया और ई कॉमर्स कंपनी के खिलाफ FIR करने की भी बात कही है, निर्देश दे दिए हैं। देखना होगा कि इस पर आगे क्या फैसला लिया जाता है। फिलहाल गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने FIR के निर्देश जारी कर दिए हैं।